Hi good evening everyone, स्वागत है आप सबका एक और नई वीडियो में। आ, तो सबसे पहले थैंक यू फॉर एवरीबॉडी जिन्होंने भी मुझे मैसेज किया है पर्सनली इंस्टाग्राम पर गेट वेल सून का। <laughs> वेल मुझे एक्चुअली आइडिया नहीं था कि इतने सारे लोग एक्चुअली कंसर्न हैं मेरी हेल्थ को लेकर, but that's actually good to hear. And आप सबकी दुआ रहेगी तो ज़रूर जल्दी ठीक हो जाऊंगा मैं। सो, आज अगर देखेंगे वेल मार्केट ऑलमोस्ट फ्लैट खुली थी एंड ये मैं बार बार अपने टेलीग्राम चैनल पे बता रहा था कि अगर अब इसमें दो ऑप्शंस होते हैं, दो ऑप्शंस थे आज मार्केट के पास, या तो मार्केट 43,400 का सपोर्ट ले एंड एक अच्छा मूव ऊपर की तरफ कर सकती है, लेकिन अगर 43,400 का लेवल ब्रेक होता है एक बहुत ही अच्छी 400 450 पॉइंट की हमें मूव देखने को मिल सकती है डाउनवर्ड्स, बिकॉज 43,400 हमने देखा है जो बार बार इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस एंड सपोर्ट का ऐड कर रहा था एंड अब अगर वो टूटता है देन डेफिनेटली एक अच्छा खासा इसमें एक रिट्रेसमेंट आ सकता है नीचे की तरफ। वैसे ही कुछ हुआ बिकॉज जैसे हमने देखा दूसरी 15 मिनट्स की कैंडल ने ही 43,400 के नीचे उसको क्लोज कर दी थी एंड उसके बाद मैंने इमीडिएटली टेलीग्राम पे भी डाल दिया था कि अब सब तैयार हो जाइए बिकॉज शायद हो सकता है कि मार्केट नीचे की तरफ मूव करे। एंड एंड जब मार्केट 43,000 के लेवल पे आई तब भी मैं ये डिस्कस कर रहा था कि 43,000 के लेवल पे हो सकता है कि मार्केट थोड़ा सपोर्ट ले बिकॉज इतना आसान नहीं होगा 43,000 का लेवल एकदम से तोड़ना, बिकॉज मार्केट एक ही दिन में दो इंपॉर्टेंट लेवल इतने वेल यूजुअली नहीं तोड़ती अगर कोई ऐसी मेजर बेरिश न्यूज़ नहीं है तो। लेकिन वही है कि अ, अभी देखेंगे तो मार्केट 43,000 का जो लेवल है उसके नीचे क्लोज किया है एंड अगर मार्केट कल फ्लैट खुल जाती है या अगर मार्केट स्लाइटली भी अगर पॉजिटिव खुल जाती है, ट्रस्ट मी ऑन दिस, बहुत ही अच्छा एक नीचे की तरफ आपको मूव मिल सकता है एंड वो मूव uh, कम से कम मैं तो बताऊंगा 350 से 450 पॉइंट का जरूर हो सकता है। बट यही कंडीशन है कि ये फ्लैट खुले, अगर फ्लैट खुले तो ज़्यादा बेटर है, फ्लैट खुले तो ज़्यादा चांसेस है कि मार्केट इसमें थोड़ा और करेक्ट कर सकता है। सो वेल आज अगर देखेंगे तो 43,400 के ऊपर ही खुला था, यहाँ से कंटिन्यूसली फॉल करता है, 43,000 का लेवल भी तोड़ देता है, लेकिन समहाउ फिर वहाँ से अच्छा सपोर्ट लेता है, उसके ऊपर जाता है। लेकिन बिकॉज यही है कि बेरिशनेस थोड़ी ज़्यादा थी मार्केट में, जिसकी वजह से 43,000 का लेवल नीचे की तरफ ब्रेक हो जाता है एंड उसके नीचे ही क्लोज किया है अभी banknifty ने। सो, अभी वेरी इंटरेस्टिंग बात होगी कल के लिए अगर हम देखें 43,000 इमीडिएट जो रेसिस्टेंस है वो एक्ट करेगा। अगर मार्केट फ्लैट खुलती है डेफिनेटली 43,000 थोड़ा इसमें रेसिस्टेंस एक्ट करेगा एंड उसके बाद फिर 43,400 है जो हम सबको मालूम है कितना इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस है। उसके बाद फिर 43,800 के आसपास बहुत इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस है banknifty के लिए। नीचे की तरफ देखेंगे वेल मार्केट फ्लैट खुलती है, नीचे की तरफ सिर्फ एक ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट है जो है 42,500 के आसपास, उसके पहले कोई इतना इंपॉर्टेंट सपोर्ट है नहीं। तो 500 पॉइंट की जो मूव है बहुत ही शार्प मूव एक आपको दिख सकती है, बहुत क्विक मूव आ सकती है ये, बिकॉज मार्केट आप देखेंगे ना, मैं अगर आपको दिखाऊं आप देखिए कितने टाइम से इसी रेंज में घूम रही है मार्केट।
आ, कितने टाइम से इसी रेंज में घूम रही है। ये ऑलमोस्ट एक मिनट ये मैं हटा देता हूँ, ये ऑलमोस्ट आप देखेंगे ना ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ दिसंबर से आ, इ, मतलब ये जो रेंज है forty three thousand four hundred से लेके forty two thousand five hundred इसी की रेंज में घूम रही है। एंड डेफिनेटली ये वाली रेंज वापस से टेस्ट हो सकती है अगर मार्केट कल फ्लैट खुलती है तो। और चलिए अब एक बार banknifty का ओ आई एनालिसिस देख लेते हैं। सो जो सबसे ज़्यादा कॉल राइटिंग है वो forty three thousand five hundred पे है एंड पुट राइटिंग तो कहीं बेची नहीं गई। एंड जो सबसे ज़्यादा पुट राइटिंग है वो फोर्टी थ्री थाउजेंड की है। आप देख सकते हैं हर जगह कॉल बेचे गए हैं, पुट राइटिंग इतनी ज़्यादा है नहीं बिकॉज मार्केट ने एक ही तरफ की डायरेक्शनल मूव दिखाई आज, बेरिश मूव काफ़ी ज़्यादा थी आज banknifty में। और चलिए अब हम nifty भी देख लेते हैं एक बार। सो गाइस nifty देखेंगे तो nifty भी ऑलमोस्ट फ्लैट खुली थी एंड 18,250 का जो रेसिस्टेंस है उसी लेवल से कंटिन्यूसली फॉल की है। वेल 18,000 टेस्ट नहीं किया, लेकिन डेफिनेटली अगर banknifty कल बेरिश जाती है सो nifty भी बेरिश डेफिनेटली जाएगी। एंड अगर 18,000 का लेवल nifty निकाल देती है, वेल पता है सबसे बेस्ट बात क्या होगी कल, अगर banknifty nifty दोनों ही फ्लैट खुल जाएं, banknifty अपना फोर्टी थ्री थाउजेंड का लेवल है वहां से ब्रेक करते हुए कंटिन्यूसली थोड़ा फॉल करे एंड nifty 18,000 का लेवल जो है उसको ब्रेक कर दे, सबसे बेस्ट वो ट्रेड मिलेगी आपको, एक बेरिश ट्रेड, एक बहुत अच्छी डायरेक्शनल मूव देखने को मिल सकती है हमें। बिकॉज nifty में भी आप देखेंगे तो 18,000 के नीचे सेवनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड के आसपास एक सपोर्ट है जो ऑलमोस्ट 200 पॉइंट दूर है। सो ये भी बहुत इंटरेस्टिंग होगा देखने के लिए कि क्या होता है कल। और चलिए अब एक बार nifty का भी ओ आई एनालिसिस देख लेते हैं। सो nifty देखेंगे तो सबसे ज़्यादा जो कॉल राइटिंग है वो 18,200 की है एंड nifty में भी हर जगह ही कॉल बेचे गए हैं एंड पुट राइटिंग देखेंगे तो 18,000 पे है। वेल 18,000 टू बी ऑनेस्ट मुझे इतना ज़्यादा सेफ नहीं लग रहा है। वेल uh, थोड़ा ग्लोबल मार्केट भी देखेंगे कि मार्केट कैसे रिएक्ट करती है एंड कहाँ जाती है, उस हिसाब से भी थोड़ा एनालाइज करेंगे तो वो बेटर रहेगा। लेकिन पर्सनली uh, मुझे नहीं लगता कि 18,000 एक सेफ लेवल रहने वाला है कल के लिए। और चलिए अब मैं एक बार मेरी पोजीशंस भी देख लेते हैं। सो ये मेरी पोजीशंस है, इसको एक बार मैं रिफ्रेश कर देता हूँ। सो ये देखेंगे तो आज 15,430 पॉजिटिव क्लोज किया है। वेल ऑर्डर बुक दिखाऊं तो फोर्टी थ्री सिक्स हंड्रेड मैंने बेचा था, जिसमें 936 पे मेरा पुट ऑप्शन का स्टॉप लॉस हिट हो गया था। वेल ये एक्चुअली दिखाने वाली बात है नहीं बिकॉज ये it, it was like pretty simple day today because market continuously fall करती है, जिसकी वजह से मेरा 936 पे ही मेरा पुट ऑप्शन का स्टॉप लॉस हिट हो जाता है। उसके बाद मार्केट एक ही डायरेक्शन में रहती है, जिसकी वजह से calloption तो मेरा मतलब आसपास भी नहीं आता है एंड वो हमने फिर मतलब at the end of the day close कर लिया प्रॉफिट में। सो गाइज यही था आज का एंड काफ़ी सिंपल दिन था आज। वेडनेसडे के दिन इतने ज़्यादा सिंपल नहीं रहते हैं बिकॉज हमने uh, कुछ टाइम से देखा है, एटलीस्ट 4 से 5 महीने से तो ये मैं देख ही रहा हूँ कि Tuesdays and Wednesdays are like really difficult. आपकी जो साइकोलॉजी है बहुत ज़्यादा इफेक्ट होती है ट्यूजडेज एंड वेडनेसडेज को, बिकॉज ये है कि अभी जो ट्यूसडे वो तो रिसेंटली फिन nifty का थोड़ा आ चुका है, फिन nifty की एक्सपायरी होती है ट्यूसडे को, उस वजह से। एंड वेडनेसडे को क्या होता है, Wednesdays are the most volatile days and उसमें क्या है theta टीका तो आपको मिलता है, लेकिन वो इतने ज़्यादा वॉलेटाइल होते हैं, ऊपर नीचे की मूव होती है, जिसकी वजह से दोनों तरफ के आपके स्टॉप लॉस बच जाते हैं। तो गाइस Indiavix देखेंगे तो 5% आज 5.6% आज पॉजिटिव क्लोज हुई है एंड 15.19 पे चल रही है अभी एंड डेफिनेटली थोड़ी ऊपर जाएगी ये एंड 17-18 तक तो हम कुछ trading सेशंस में ही देखने वाले हैं, that is for sure, because budget आने वाला है एंड बजट के लिए पूरी पूरी तैयारी हो रही है, because her bar budget के टाइम पे Indiavix थोड़ा हाई रहता है। सो वेल हमारे लिए तो अच्छा ही है because हमें ज़्यादा premium मिलेंगे एंड वेल ड्रॉडाउन से हमें डर नहीं लगता, लेकिन यही है कि हमें थोड़े प्रॉफिट ज़्यादा चाहिए होते हैं एंड उस चीज़ के लिए हम बस अपनी तैयारी कर रहे हैं अब। एंड I am sure जो भी मेरे साथ जुड़े हुए हैं वो सब भी इसी चीज़ की तैयारी कर रहे हैं। So that's it for today guys, ये था आज की वीडियो के बारे में। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपने क्या ट्रेड किया एंड कैसा रहा आपका पूरा दिन। सो यही था आज के लिए।